Hello guys, hello and welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, दो तीन दिन से मेरा फ़ोन बंद पड़ गया था और बहुत ज़्यादा उसमें प्रॉब्लम्स आ रही थी, सो that मैं आपके लिए वीडियो अपलोड नहीं कर पाई। और कल मैंने एक वीडियो अपलोड करने की कोशिश की थी, मीन्स मेरा फ़ोन बंद नहीं कहेंगे, बट उसमें पता नहीं क्या टेक्निकल प्रॉब्लम आ रही थी, ठीक है, तो वो पॉसिबल ही नहीं हो पा रहा था। I don't know, मैंने दो वीडियोस बनाए थे बड़े अच्छे और उनको अपलोड किया, but at the same time मुझे उनको डिलीट करना पड़ा क्योंकि कुछ ऐसा उन पर अटैक भी हो गया था। ओके, आपको सबको पता है कि इस टाइम पे नेगेटिव एंटिटीज़ का कितना ज़्यादा अटैक हो रहे हैं। सो, हुआ ये कि uh, मैं कुछ बातें चल रही थी नेगेटिव एंटिटीज़ के बारे में और उसी को मैंने उन वीडियोस में डिस्कस किया था ताकि मैं आपको थोड़ा बहुत अगर क्लैरिटी दे सकती हूँ तो दूँ, क्योंकि आ, मैं चाहती थी इस बारे में बात करना, बट वो मुझे नहीं करने दी गई। Never mind, better luck next time. फिर कभी करेंगे हम उस बारे में बात, अगर नहीं करने दी जा रही है तो मैं नहीं करूँगी। ओके, तो आज का वीडियो जो है वो मैं बनाने जा रही हूँ आप लोगों के लिए कि जो आप लोग पूछते हैं, और अच्छा okay sorry, <laughs> first of all तो हैप्पी मकर संक्रांति आप सब लोगों को। <laughs> मैं जस्ट बात मेरी स्टार्ट हुई और मैं फ्लो में बोलती चली गई। ओके, सो अगेन बहुत बहुत शुभकामनाएं आप लोगों को मकर संक्रांति की। ठीक है, तो बात कर रहे थे हम कि आज का वीडियो किस बारे में है। तो आज का वीडियो है कि जो कार्मिक है लाइफ में, तो कल मेरे पास जो लेडी आई थी उन्होंने पूछा था कि कार्मिक को रिलीज़, जब वो बात कर रहे थे तो उनकी लैंग्वेज थी this type of कि मैं कार्मिक को रिलीज़ कैसे करूँगी या जब मैं कार्मिक को रिलीज़ करूँगी या मीन्स इस टाइप से बोल रहे थे वो। तो then I thought, तब मैंने उनको उनको भी ये बात का गाइडेंस दिया एंड I thought कि मुझे ये बात बोलनी चाहिए आप लोगों को, जहाँ हमें लगता है कि आ, क्योंकि जनरल बातचीत की लैंग्वेज में भी यही बोला जाता है, पहले अपने कार्मिक रिलीज़ करो, पहले अपने कर्मा रिलीज़ करो। कर्मा रिलीज़ करना तो ठीक है, बट कार्मिक रिलीज़ करना या कार्मिक रिमूव करना, this is not the right way of thinking and speaking. Okay, यहाँ से पूरा कंसेप्ट ही चेंज हो जाता है। यहाँ पे आपका एक और ब्लॉक आ जाता है खड़े होके सामने कि आपको कंट्रोलिंग का इश्यू आ जाता है, because आप सोच रहे हैं कि आपको उस पर्टिकुलर पर्सन को अपनी लाइफ से रिमूव करना है या उनको हटाना है या उनको आ, मतलब आप तो जैसे ट्विन फ्लेम जर्नी में आ गए हैं तो अब आपको वो कार्मिक अब आपके साथ नहीं है तो अब आपको उनको रिलीज़ करना होगा। तो यहाँ पे ही हम सबसे बड़ी गलती करते हैं। तब मैंने ये चीज़ ज़रूरी समझी डिस्कस करना कि जो आप लोग बार बार क्वेश्चन पूछते हैं कि कार्मिक को रिलीज़ कैसे करना है, कार्मिक को रिलीज़ कैसे करना है, तो आपको कुछ भी नहीं करना है। पता है, आपको केवल इतना सा करना है कि आपको कुछ भी नहीं करना है उस दिशा में। ना आपको सोचना है, ना आपको बोलना है, ना आपको कुछ करना है। ओके, और सच्चाई यही है कि वो पर्सन या वो कार्मिक रिलीज भी तभी होता है जब आप कुछ नहीं करते हो। आपको ये इंटेंशन लेके नहीं चलना है कि आपको किसी पर्टिकुलर पर्सन को निकालना है अपनी लाइफ से या उसको रिमूव करना है या उसको रिलीज़ करना है। You just have to, बार बार क्यों कहा जाता है कि सरेंडर टू डिवाइन एवरीथिंग। बिल्कुल छोटी से छोटी बात भी आपको डिवाइन को सरेंडर करनी है। कल मैंने एक वीडियो बनाया था, उसे अपलोड किया, there was problem. फिर मैंने अलग से एक वीडियो बनाया, then I uploaded, again there was problem, then I was okay कि ओके यूनिवर्स का मैसेज है ये कि ये वीडियो नहीं जाना चाहिए। So this was the thing, okay. तो होता ये है कि uh, हाँ, surrender to divine and your situation, ठीक है, आपको सरेंडर करना है डिवाइन को अपना पूरा सिचुएशन, पूरा सिचुएशन, ओके। यहीं पे गलती होती है कि जहाँ पे हम लोग बोलते हैं कि कर्मा रिलीज करना है या कार्मिक। हाँ दोस्तों, फिर से देखिए वीडियो के अंदर डिस्टर्बेंस आ गया। ओके, सो बात को कंटिन्यू करती हूँ कि हाँ, जब आप लोग कहते हैं कि ये कार्मिक को रिलीज़ कैसे करना है, तो वहाँ पे यही बात है कि आपको करना ही है कि आपको कुछ करना ही नहीं है, ठीक है। आपको जस्ट सरेंडर टू डिवाइन और आपको करना है अपना इंटेंस इनर वर्क, घुस के बिल्कुल एकदम घुस जाइए इनर वर्क में और केवल वो करते रहिए, ठीक है, पूरे फुल डेडिकेशन के साथ। बिल्कुल आपको कोई डाउट नहीं करना है मन में, कोई क्वेश्चन नहीं करना है मन में डिवाइन को, कुछ भी नहीं, कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है आपको। ओके, because क्या होता है इससे, क्या होता है जब आप when you surrender each and everything happening in your life to divine, जब आप अपने जीवन में होने वाली हर बात के लिए डिवाइन को रिस्पॉन्सिबल कर देते हैं, ठीक है, उनको उनको सौंप देते हैं, उनको आ, बोल देते हैं कि आप जाने आपका काम जाने, ठीक है। आप जब अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी डिवाइन को देते हैं, ओके, तो होता ये है, तब क्या होता है, होता ये है कि डिवाइन प्लान में पहली बात तो लिखा हुआ है कि आपके लिए कौन राइट है और कौन नहीं है, या कौन आपकी लाइफ में रहेगा या कौन नहीं रहेगा, ठीक है। हम बस उस चीज़ को डिले कर रहे होते हैं, ठीक है। ये बात याद रखिए, डिवाइन प्लान के अकॉर्डिंग ही जो होना है वो तो होगा ही होगा। आप बस ये करते हैं कि उसको डिले करते हैं, sometimes by over thinking, sometimes by कभी कभी डाउट करके, कभी कभी ओवर थिंक करके, कभी कभी सेल्फ लव या सेल्फ सेल्फ पे वर्क ना करते हुए आप बस चीज़ों को डिले करते हो। Otherwise everything is written in your divine plan. आपका जो स्टोरी है, आपका जो लाइफ है, वो पहले से लिखा जा चुका है। So you need not to worry about कि कौन आपकी लाइफ में रहना चाहिए और कौन निकल जाना चाहिए। You are no one to decide. Divine plan में सब कुछ है एंड उसी के अकॉर्डिंग जितना फास्ट आप अपना इनर वर्क करेंगे, देखिए जब आप अपना इनर वर्क करेंगे तो क्या होगा, आपका हीलिंग फास्ट होगा, आप हील होते जाएँगे। उससे क्या होगा, आपका जो है जब जैसे जैसे आप हील करेंगे वैसे वैसे आपका जर्नी जो है वो कंप्लीशन की तरफ बढ़ेगा ही बढ़ेगा, हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो जब आपका जर्नी कंप्लीशन की तरफ बढ़ेगा तो अपने आप जो डिवाइन को पता है, सब कुछ पता है, जब आपने उन्हीं को सरेंडर कर दिया सब कुछ, चीज़ों को अपने कंट्रोल में नहीं रखते हुए, तो क्या होगा कि <clears throat> divine को पता है कि किन लोगों को आपकी लाइफ में रखना है और किन को नहीं। और ऑल और angels are always working. Divine, universe, angels, हमें लगता है हम स्टक हैं या हमें लगता है हम रुके हुए हैं या हमें लगता है हम कहीं नहीं पहुंच रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। Every time, every time divine universe आप पर काम कर रहे हैं, आप पे काम कर रहे हैं, ठीक है। तो उनको आपसे ज़्यादा बेहतर उनको पता है कि किसको रहना है और किसको नहीं रहना है। So you need not to worry about these things, okay. आपको कोई सोच नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, कुछ इंटेंशनली कुछ नहीं करना है। Because क्या होगा ना कि कार्मिक रिलीज के नाम पे अगर आज आप मान लीजिए अपना बैग उठाते हैं और बोलते हैं कि सो एंड सो मैं तो अभी ऐसे सबके अंदर हूँ और मेरा वाइब्रेशन मैच नहीं करता है, ठीक है, जो जो बातें आप लोग वीडियोस में सुनते हैं, तो आपने मान लीजिए सेपरेशन सीख कर लिया, ओके, अपने कार्मिक के साथ, बट अगर आपने वहाँ पे फुली अपना कर्मा रिजॉल्व अभी तक नहीं कर पाए हैं आप, ओके, तो क्या होगा कि वो पर्सन आपके लाइफ में अगेन घूम के वो साइकिल आएगा ही आएगा जब तक वो साइकिल अपने कंप्लीशन पे नहीं पहुंचेगा। तो माइंड it, ध्यान रखिए, आपके करे से कुछ नहीं होगा। आपको एकमात्र चीज़ करनी है, आपको सरेंडर करना है, टोटल सरेंडर।
आपको कुछ करना ही नहीं है, आपको बस सरेंडर करना है और फुल डेडिकेशन के साथ अपना इनर वर्क करना है। तो जब आप इनर वर्क करते हैं उससे होता ये है कि आपके कर्मा रिजॉल्व होते हैं। जैसे जैसे आपके कर्मा रिजॉल्व होंगे तो इट मीन्स कि आप उस कार्मिक के साथ अपने कर्मा रिजॉल्व कर रहे हो। स्लोली एंड ग्रेजुअली ना आपकी जो लाइफ है उसमें से आपको पता भी नहीं लगेगा कि अनवांटेड जो लोग हैं, अनवांटेड जो रिलेशन रिलेशंस हैं, वो कब जो है अपने आप अपने आप बड़े ही शांतिपूर्ण तरीके से। एक तो ये याद रखिए कि आपने कार्मिक को रिलीज़ कर दिया है या आपने कर्मा रिलीज़ कर दिया है उस पर्टिकुलर पर्सन के साथ, वो आपको कैसे फील होगा या कैसे पता लगेगा, उसका आज सबसे बड़ा साइन बता रही हूँ। कभी भी लड़ झगड़ के या बहुत बड़े आ, किसी स्कैम के साथ या किसी कुछ ऐसे उसके साथ वो पर्सन आपकी लाइफ से नहीं जाएगा, ठीक है। डिवाइन हर चीज़ बहुत सोचे समझे और प्लान तरीके से करते हैं। तो वो पर्सन जो आपकी लाइफ से जाएगा ना, वो रिमूव होगा या आप जाएगा या उसके साथ जब आपका कर्मा रिजॉल्व हो गया या उसके जाने का टाइम आ गया, बहुत शांतिपूर्ण तरीके से जाएगा वो। वो कभी भी लड़ाई झगड़े के, जब जब वो लड़ाई झगड़े के थ्रू जाए अगर कोई पर्सन आपकी लाइफ से, समझ लीजिएगा कि वहाँ आपका जो है साइकिल कंप्लीट नहीं हुआ है, वो कर्मा अभी वहाँ बाकी है, वो घूम के आएगा। ओके, बिकॉज़ अगर आप लोग किसी तरह के कॉन्फ्लिक्ट में अलग हुए हैं ना, तो इट मीन्स कि कहीं ना कहीं कुछ चीज़ें अभी बाकी हैं, ठीक है। तो उनको रिजॉल्व करने तो उस पर्सन को आपकी लाइफ में अगेन आना ही होगा। इसलिए इसलिए हमेशा याद रखिए, आपका सबसे बड़ा साइन होता है कि आपने कर्मा या कार्मिक को रिलीज़ कर दिया, उसका सबसे बड़ा साइन होता है कि शांतिपूर्ण तरीके से बिना आपको पता लगे, बिना आपको महसूस भी हुए, वो पर्सन खुद ब खुद आपकी, आपको पता भी नहीं चलेगा कि ठीक है उनके साथ सब कुछ कब आपका ओवर हो गया, या तो वो खुद ही कर देंगे। Okay, so this was the video about karmic release, क्योंकि ये क्वेश्चन तो बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ओके, तो thank you so much, bye.